नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि नवंबर माह में आप किन बातों का ध्यान रखें जिससे आपके पशु स्वस्थ रह सकें और आप अधिक उत्पादन दे सकें। पशुओं को सर्दी से बचाने के लिए पशु घर का उचित प्रबंध करें और साथ ही पशुओं को सूखी और साफ जगह पर बांधें। थनैला रोग से बचाव के उपाय करें और यदि दूध में छींचड़े, खून या मवाद आए तो पशु चिकित्सक को शीघ्र दिखाएं। पशुओं को खुरपका और मुंहपका रोग के टीके अवश्य लगवाएं। इस मौसम में अधिकतर भैंसें ताव में आती हैं, अतः भैंसों के ताव में आने पर अच्छी नस्ल के सांड से या फिर कृत्रिम गर्भाधान एआई द्वारा गर्भित जरूर करवाएं। यदि आपने पिछले तीन महीनों से पहले अपने पशु को गाभिन करवाया है तो उसका गर्भ परीक्षण जरूर करवा लें। पशुओं को स्वस्थ रखने के लिए उन्हें प्रतिदिन खनिज मिश्रण जरूर खिलाएं। हरे चारे के लिए जई फसल की बिजाई इस माह में पूरी कर लें। बरसीम की सिंचाई पंद्रह बीस दिन के अंतराल पर ज़रूर करते रहें। हम आपको हर माह के pashupalan calendar से अवगत कराते रहेंगे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन ऑल सेलेक्ट कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।